तो गाइस फाइनली श्रीलंका ने अफगानिस्तान को हरा करके खुद को और बांग्लादेश को सुपर फोर के लिए क्वालिफाई कर दिया। कल का मैच आपने देखा होगा, कितना मजा आ रहा था मैच देखने में, और मेरा वीडियो भी देखा होगा। मैंने आपको वीडियो में भी क्लियरली बता दिया था कि मैच श्रीलंका ही जीतेगा, और टेलीग्राम पे भी आपको बार बार बोल रहा था कि मैच श्रीलंका ही जीतेगा, जितना कमाना है कमा लो। कल के वीडियो में आपने देखा होगा, मैंने आपको बता दिया था कि कसुन रजीता आज हमारा डिफरेंशियल ट्रंप प्लेयर होगा, क्योंकि कोई नहीं लेगा कसुन रजीता को, बट मुझे पता है श्रीलंका जीतेगी तो ये बंदा तीन चार विकेट निकालेगा। चार विकेट ले गया है, ठीक है, इजीली एक तरफा विन किया है। और यही नहीं, कल मैंने आपको दुबई बैटिंग राजा, मेरा दूसरा Telegram channel fantasy cricket guru, दोनों जगह पर आपको बोल रहा था कि जितना कमाना है कमा लो, आज श्रीलंका में पैसे लगा दो अगर आपको आज जीतना है तो, क्योंकि मेरे को पता है कि भाई अफगानिस्तान 50 ओवर नहीं खेलने वाली, अफगानिस्तान खेलेगी सिर्फ सैंतीस ओवर, या तो उतने में ऑल आउट हो जाएगी या मैच जीत लेगी, और मैच जीतना थोड़ा सा मुश्किल था, तो इसीलिए मैंने सारे के सारे पैसे श्रीलंका पे लगा दिए। और आप देख रहे हो कितना पैसा मैंने विन किया है, टेलीग्राम पे डाल दिया मैंने एक ही दिन में चार। इसलिए आपको बार बार बोलता हूं कि भाई ऐसे मौके कम आते हैं, तो अगर मैं कुछ बोल रहा हूं, कुछ आपको टिप दे रहा हूं, तो उसको फॉलो करके पैसे लगा दिया करो, ठीक है। मैं आपको टेलीग्राम पर भी बार बार लिंक डालते रहता हूं, दुबई बैटिंग राजा टेलीग्राम चैनल के, उस चैनल को ज्वाइन कर लो, वहां पर आपको सेशन और टीम वगैरह की हर एक की टिप मिलती रहेगी और आप पैसा कमाते रहोगे। तो गाइस आज सुपर फोर का पहला मैच है पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश के बीच में। अब यहां से आगे कोई भी टीम नहीं हारना चाहेगी, क्योंकि जो हारी उसके फाइनल में पहुंचने के चांस कम हो जाएंगे, ठीक है। तो आज का मैच जब ये खेला जाएगा तो कहां खेला जाएगा, ठीक है, और कितना स्कोर बनेगा, कितने विकेट गिरेंगे, कौन कौन सी टीम है जो इस मैच में चेंजेस करने वाली है अपनी प्लेइंग इलेवन में। हालांकि पाकिस्तान की टीम ने तो अपनी प्लेइंग इलेवन डिक्लेयर कर ही दी है, इन्होंने मोहम्मद नवाज को बाहर करके अपने एक एक्स्ट्रा पेसर को लेके आए हैं, फहीम अशरफ को, ठीक है। बांग्लादेश की टीम में भी एक चेंज होना है, नजमुल हुसैन सैंतो जो इनके सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सबसे ज्यादा अच्छी फॉर्म में, लास्ट मैच में सेंचुरी बनाई थी, वो नहीं खेलेंगे, तो उनकी जगह पर कौन खेलेगा और खेलेगा तो उसकी टीम में लेना है या नहीं लेना है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको बताऊंगा जिससे कि आप इस मैच में एक अच्छी फैंटेसी की टीम बना लोगे और आप रोजाना की तरह इस मैच में भी ढेर सारा पैसा जीत लोगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं सभी लोग जीतने के लिए आए तो सभी लोग पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, भाई सोच क्या रहे हो, लगभग चौबीस लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं। नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है, जल्दी दबा दो। एक बार क्लिक करने के बाद आप रोजाना मेरे वीडियोस देखकर पैसा कमाओगे।
तो भाई फ्री का काम है, कोई पैसा आपको देने नहीं पड़ रहा, जस्ट आपने सब्सक्राइब करना है। तो उम्मीद करता हूं सब्सक्राइब कर लिया होगा। अब गाइस मैच की बात करें तो मैच खेला जाएगा शाम को, मतलब दोपहर बाद तीन बजे। अब तीन बजे मैच खेला जाएगा। यहां पर मैं आपको हर चीज एक्सप्लेन कर रहा हूं, बट फाइनल टीम तो टॉस के बाद ही बनेगी ना भाई। तो टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खेलूंगा, वो फाइनल टीम आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ मेरे Telegram Channel पर। तो भाई अगर आपको लाखों रुपए कमाने हैं, अगर आपको जीतना है, अगर आपको एक अच्छी फैंटेसी की टीम बनानी है, तो ये Telegram Channel ज्वाइन करना जरूरी है। जरूरी बोल रहा हूं। कौन सा Telegram Channel है? Fantasy cricket guru. साढ़े बारह लाख लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है, जिनको रोजाना फ्री में टीम मिल रही है। आप भी ज्वाइन कर लो। और ज्वाइन करने के लिए ना कुछ बहुत बड़ा काम नहीं करना पड़ रहा, बहुत सिंपल तरीके से ज्वाइन हो जाएगा। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ या कमेंट सेक्शन में जाओ, दोनों जगह पर इस fantasy cricket Guru Telegram channel का लिंक दे रखा है। आप लिंक पे क्लिक करोगे, यहां पहुंच जाओगे, ज्वाइन का बटन दबाया, हो गया ज्वाइन। बस इसके लिए आपके फोन में टेलीग्राम ऐप होना चाहिए। तो जल्दी जाओ ज्वाइन करो, ये जरूरी है भाई। बाद में वीडियो पूरा देख लेना। अगर लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम पे सर्च कर लेना Fantasy Cricket Guru, साढ़े बारह लाख सब्सक्राइबर वाला ब्लू टिक चैनल मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं फ्री गिव अवे। देखो रोजाना की तरह Vision11 फिर से लेके आ गए पचास हजार। इन्होंने कसम खा रखी है कि जब जब Fantasy Cricket Guru video बनाएगा, हमने हर उस मैच में गिव अवे देना है। बस इस गिव अवे को लूटने वाला कोई चाहिए। जिन लोगों ने ऑलरेडी Vision11 को डाउनलोड किया हुआ है उनके तो मजे हैं भाई, कोई एंट्री फीस पे नहीं करनी पड़ रही, जस्ट टीम बनाते, अच्छी टीम बन गई तो हजारों रुपए अकाउंट में आ जाते हैं। तो आपके पास भी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने Vision11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, जाकर डाउनलोड कर लो। फ्री गिव अवे के साथ साथ आपको यहाँ पर मिनिमम कंपटीशन मिलता है। मैक्सिमम जो हाई इन्वेस्टर्स है वो यहीं पे खेल रहे हैं। एक तो एंट्री फीस भी इनकी बहुत कम है, तो जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ बोनस भी मिल जाएगा। अब गाइस बात कर लेते हैं ग्राउंड की। तो एक बार फिर से मैच वही खेला जाएगा जहां पर कल अफगानिस्तान श्रीलंका से हारी थी। वेदर क्लियर है, पिच आपने देखी, मैंने आपको बताया था अच्छी बैटिंग पिच है और बैटिंग पिच थी। ये एक अलग बात है कि रन बनाने के चक्कर में बैट्समैन अपने विकेट फेंक के जा रहे थे। अब गाइस अगर हम बात करें यहाँ पर जो पिछले मैचेस खेले गए हैं तो बैटिंग और फील्डिंग में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, कभी बैटिंग वाली जीत जाती है, कभी फील्डिंग वाली जीत जाती है। एवरेज स्कोर दो सौ पचपन का है। और इसके पहले जो चार मैचेस खेले गए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा और अंदाजा हो जाए कि पिच कैसी होगी। गाइस लास्ट मैच जो खेला गया श्रीलंका अफगानिस्तान, आप सबको याद है कल ही खेला गया था। श्रीलंका ने बनाए दो सौ इक्यानवे और अफगानिस्तान ने बनाए दो सौ नवासी रन पे ऑल आउट हो गई। अफगानिस्तान वाले हार के भी क्वालिफाई कर सकते थे, मतलब हार के नहीं, जो उनको टारगेट दिया गया था सैंतीस पॉइंट वन ओवर में, उससे ऊपर दो तीन बॉल खेल के भी क्वालिफाई कर सकते थे, बट उनके दिमाग में बात रही नहीं। उनको किसी ने बताया नहीं बैटिंग करने जा रहे थे जब कि अगर एक दो बॉल ऊपर चला जाए तो कोई बात नहीं, छक्का मार देना।
ठीक है, वो उनकी बॉडी लैंग्वेज देख के लग रहा था कि अब इन लोगों को पता नहीं है ये चीजें, ठीक है। तो इस मैच में आपने देखा बड़ा स्कोर बना, उसको लगभग चेज भी किया गया और जो विकेट गिरे उसमें नौ विकेट पेसर्स को मिले और आठ विकेट स्पिनर्स को मिले। उसके अलावा उसके पहले मैच खेला गया बांग्लादेश ने बहुत इजीली यहाँ पर साढ़े तीन सौ का लगभग टोटल बना दिया, ठीक है। तो दोनों मैचों में आपने देखा किस तरीके से इजीली यहाँ पे बैटिंग हुई है। अब इस मैच में भी आप देखोगे तो नौ विकेट पेसर्स को मिले थे और सिर्फ दो विकेट स्पिनर्स को मिले थे, और यही वजह है कि यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पेसर पाकिस्तान खिला रहा है, ठीक है। तो पिच आपको अच्छे समझ में आ गई। बाकी इसके अलावा जो फाइनल pitch report होगी टॉस के टाइम पे मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। अब गाइस हेड टू हेड हम देख लेते हैं। देखो वैसे तो पाकिस्तान मजबूत टीम है और अफगानिस्तान के माफ कीजिएगा बांग्लादेश के अगेंस्ट हारती भी नहीं है। अभी तक टोटल पांच मैच हारी है पाकिस्तान, टोटल पांच मैच, बट पिछले चार में से तीन मैच हारी है, या फिर ये कह लो पिछले पांच में से चार मैच हारी है और टोटली पांच मैच हारी है अभी तक पाकिस्तान, ठीक है। तो अब ये जो पाकिस्तान हारी है इसमें परफॉर्म किस किस ने किया है मैं आपको दिखा देता हूं। <coughs> देखो बांग्लादेश की तरफ से ना एक ही प्लेयर है जो लगातार जितवा रहा है पाकिस्तान के अगेंस्ट, रहीम निन्यानवे रन, रहीम उनचास रन, रहीम पैंसठ रन, और इसके पहले मैच भी बांग्लादेश ने जीता था उसमें रहीम ने सेंचुरी मारी थी, ठीक है। तो रहीम को आज आपने इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। उसके अलावा शकीब का भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस होता है पाकिस्तान के अगेंस्ट, चौंसठ यहाँ पे बना रहे हैं शकीब, और इसके अलावा शकीब दो विकेट यहाँ पे ले रहे हैं, शकीब दो विकेट यहाँ पे ले रहे हैं। तो इन दो प्लेयर्स का खासा योगदान होता है जब जब हेड टू हेड मैच होते हैं। मुस्तफिज जो अभी तक फ्लॉप चल रहे थे आज इसमें शायद डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आएंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने दो मैच खेले हैं और दोनों मैचों में नौ विकेट लिए पाकिस्तान के अगेंस्ट। बाकी इसके अलावा जो प्लेयर है उनमें आपका कोई ज़्यादा है नहीं। मिराज है, मिराज ने दो मैच खेले हैं और लिटन दास वापस आए हैं, उन्होंने एक मैच में बत्तीस बनाए। अगर हम बात करें पाकिस्तान की तरफ से तो जैसे इधर से रहीम रन बना रहे हैं वैसे उधर से आपके बाबर और इमाम ने बनाए हैं। बाबर ने छियानवे बनाए, इमाम ने सौ बनाए, ठीक है। और इसके अलावा इमाम ने यहाँ पर भी तिरासी बनाए हैं। और इन मैचों में पाकिस्तान के जो प्लेयर खेले थे वो अभी खेल ही नहीं रहे सिवाय रिजवान के, ठीक है। अगर हम बॉलिंग की बात करें तो आपके शाहीन अफरीदी छह विकेट यहाँ पे ले रहे हैं और शाहीन अफरीदी दो विकेट यहाँ पे ले रहे हैं। शाहीन ने दो मैचों में आठ विकेट लिए बांग्लादेश के अगेंस्ट। शदाब को भी विकेट मिल जाता है, शदाब ने यहाँ पर एक विकेट लिया है और दो विकेट यहाँ पे लिए। तो ये कुछ प्लेयर है जो आपको रेगुलर कंसिस्टेंटली परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं हेड टू हेड में, इनको आपने ड्रॉप नहीं करना है। आज फिर से बोल रहा हूँ कि आपने किसको लेना है, आज आपने मुशफिक रहीम को टीम में लेना है, ठीक है। अब गाइस बात करें यहाँ पर हम बांग्लादेश की न्यूज की, तो इसमें लिटन दास वापस आ गए हैं और जो इनके नजमुल हुसैन शांतो थे लगातार फॉर्म में थे वो बाहर चले गए इंजरी की वजह से। अब गाइस आगे हम बात करें प्लेइंग इलेवन की, तो बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन दिखाने से पहले मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि भाई मैच कौन जीतेगा, पिछले पांच में से चार मैच जीते हैं बांग्लादेश की टीम ने, बट फिर भी मेरे को लग रहा है पाकिस्तान जीत जाएगी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की टीम है थोड़ी मजबूत टीम। वो बहुत पुरानी बात है, 2015 की बात है जब पाकिस्तान बांग्लादेश से हारी थी। अब गाइस प्लेइंग इलेवन की बात करें तो लिटन दास और मेहदी हसन मिराज ओपनिंग करने चाहिए, हालांकि नईम ओपनिंग कर रहे हैं लास्ट के मैचों में, बट लिटन दास वापस आ गए हैं तो मेरे हिसाब से लिटन दास से ओपनिंग करानी चाहिए, उनके साथ में मिराज से ही वापस ओपनिंग करानी चाहिए। अब नजमुल हुसैन शांतो जो वन डाउन अच्छी बैटिंग कर रहे थे उनकी जगह पर नईम को वन डाउन करना चाहिए। तौहीद है, उसके बाद आपके माफ कीजिएगा तौहीद शायद वन डाउन कर रहे थे और नजमुल हुसैन फोर्थ पर आ रहे थे। शकीब हसन है, मुशफिकुर रहीम है और आपके शमीम हुसैन है, आफिफ हुसैन, तस्कीन अहमद, मुस्तफिजुर रहमान वापस आएंगे, हसन महमूद यहाँ पर और शरीफुल इस्लाम है। तो ये इनकी लाइनअप होगी। अब गाइस इस लाइनअप में देखिए, पहले तो बांग्लादेश के लिए सारे के सारे लेफ्टी खेल रहे थे, बट अब इनके लेफ्टी गायब हो गए हैं। आपको टॉप के छह में सिर्फ दो ही लेफ्टी दिखेंगे, सिर्फ दो ही लेफ्टी, ठीक है। अब अगर हम बॉलिंग की बात करें तो आपके मोस्ट ऑफ the over जो बॉलर कराने वाले हैं, तस्कीन के दस जाएंगे, शरीफुल के दस जाएंगे, और अगर मुस्तफिज नहीं मार खाते हैं तो इनके भी आठ से दस ओवर जाएंगे, ठीक है। बाकी आपके अफीफ हुसैन है, इनको एक दो ओवर मिल सकते हैं, ज़्यादा तो नहीं मिलेंगे। शमीम हुसैन है, इनको शायद नहीं मिलेगा। मुशफिकुर रहीम है, ये तो करेंगे नहीं, और शकीब हसन है, इनके दस जाएंगे, ठीक है। बाकी आपके जो तौहीद है, मोहम्मद रहीम है, मेहदी हसन मिराज है, मेहदी हसन मिराज एक दो तीन, मेहदी हसन मिराज इनके पांचवें बॉलर हैं, तो आठ दस ओवर इनके भी जाएंगे, ठीक है। तो ये इनके बॉलर्स हैं। इसमें डेथ में आपके कराएंगे मुस्तफिज या फिर शरीफुल इस्लाम, और तस्कीन अहमद भी कभी करा देते हैं। अब गाइस इस टीम में से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे भाई? भाई देखो, मैं मिराज को लूंगा, लिटन दास को आप ले सकते हो, बट मैं फिलहाल लिटन दास के बारे में नहीं सोच रहा और इस वक्त तक लिटन दास को इन्होंने अपडेट भी नहीं किया फैंटेसी एप्लीकेशंस में, ठीक है। मैं यहाँ पर लूंगा आपके उसके बाद शकीब हसन को, और मैं मुशफिकुर रहीम को लूंगा। मैं टॉप ऑर्डर से प्लेयर्स कम ले रहा हूँ क्योंकि मेरे को लग रहा है कि शाहीन आफरीदी स्टार्टिंग में एक दो विकेट ले जाएगा, ठीक है। तो उधर से मैं मेहदी हसन मिराज को ले रहा हूँ, या तो बैटिंग में या तो बॉलिंग में रन बनाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर मैं यहाँ पर जाऊंगा आपके तस्कीन अहमद के साथ में, और आप यहाँ पर शरीफुल और मुस्तफिज में से किसी एक को ले सकते हो। अब गाइज मैं क्यों किसको ले रहा हूँ आपको आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। लिटन दास अच्छे प्लेयर है, इस वक्त गजब के फॉर्म में है, और अगर ये खेलते हैं ओपनिंग करते हैं तो आप इनको पिक कर लेना, शायद मैं भी कर लूँ। मेहदी हसन मिराज है, मेहदी हसन मिराज लास्ट मैच में 112 रन एक विकेट। हर मैच में आपको ऐसे रन नहीं बनाएंगे, बहुत कम बनाएंगे, 20-25 मैक्सिमम, बट एक आधे विकेट लेंगे तो आपके लिए एक अच्छे पिक हो सकते हैं। पाकिस्तान के अगेंस्ट रन नहीं बनाए बट तीन विकेट जरूर निकाले हैं। अब गाइस बात करें मोहम्मद नईम की, मोहम्मद नईम अभी तक ओडीआई क्रिकेट में अपने आप को प्रूव नहीं कर पाए, बहुत गंदा खेलते हैं, बहुत कम इनका एवरेज है। उसके बाद आपके तौहीद हैं, तौहीद ने भी अभी तक कुछ खास किया नहीं है, पिछले मैच में जीरो आउट हो गए थे, हालांकि उसके पहले ठीक ठाक कर रहे थे। पाकिस्तान के अगेंस्ट पहली बार खेलेंगे इस ग्राउंड पे, एक मैच में जीरो बना चुके हैं। Shakib Al Hasan left arm orthodox, रिसेंट ठीक है, पाकिस्तान के अगेंस्ट काफी अच्छा है, चौसठ रन दो विकेट, सात रन दो विकेट, इकतीस रन एक विकेट, चौवालीस रन एक विकेट, काफी अच्छा है। इस ग्राउंड पर तैंतीस बनाए थे, बत्तीस बनाए थे लास्ट मैच में। मुशफिकुर रहीम है, अभी तक उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, बट पाकिस्तान के अगेंस्ट आप इनको देखो, ये मैच बांग्लादेश हारी थी, इसमें रन नहीं बनाए, बाकी ये चार मैच बांग्लादेश जीती थी और चारों मुशफिक ने जिताए थे अकेले अपने दम पे, ठीक है। छियालीस छियातीस का एवरेज है, काफी अच्छा है। अब गाइस आगे हम बात कर लेते हैं आपसे इनके लोअर मिडिल ऑर्डर की। इसमें आते हैं आपके शमीम हुसैन, अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं है और अभी इन्होंने डेब्यू किया है, तो देखते हैं अभी क्या कर पाते हैं आगे। आफिफ हुसैन है, इनसे भी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है मेरे को तो, क्योंकि बॉलिंग इनको मिलेगी नहीं, बैटिंग में कुछ खास करते नहीं है। तस्कीन अहमद है, इस वक्त सबसे टॉप का बॉलर ओडीआई का तस्कीन अहमद है बांग्लादेश का। लास्ट के दो मैचों में पांच विकेट ले चुके हैं। उसके पहले इंग्लैंड अफगानिस्तान के अगेंस्ट दो मैचों में तीन विकेट, उसके पहले आयरलैंड के अगेंस्ट दो मैचों में पांच विकेट, इंग्लैंड के अगेंस्ट एक ही मैच में तीन विकेट, ठीक है। पाकिस्तान के अगेंस्ट दो मैचों में जीरो विकेट, उसके पहले तीन विकेट और इस ग्राउंड पर एक मैच में चार विकेट ले चुके हैं, ठीक है। अब गाइस आगे आपके मुस्तफिजुर रहमान है। मुस्तफिजुर रहमान पिछले मैच में जीरो मिला था जिन्होंने फर्स्ट मैच खेला था, उसके पहले भी कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं था, दो मैचों में जरूर उन्होंने विकेट निकाले थे अफगानिस्तान और आयरलैंड के अगेंस्ट। बाकी पाकिस्तान के अगेंस्ट ओनली दो मैचों में नौ विकेट ले चुका है बंदा, ठीक है, इस ग्राउंड पर पहली बार खेलेगा। उसके बाद शरीफुल इस्लाम है, लास्ट मैच में तीन विकेट लिए, ठीक ठाक फॉर्म है। अफगानिस्तान के अगेंस्ट भी चार विकेट लिए थे, आयरलैंड के अगेंस्ट विकेट लिए थे, ठीक है, और इस ग्राउंड पर ऑलरेडी तीन विकेट ले चुके हैं। तो ये है बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन। अब आपको इसमें एक एक प्लेयर का समझ में आ गया होगा कि किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है। अब गाइस बात कर लें इस स्क्वाड की, इसमें से शायद कोई खेलेगा नहीं। अब आगे हम देख लेते हैं यहाँ से पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन। इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है, एक चेंज किया है, फ़हीम अशरफ को लेके आए हैं और आपके इन्होंने नवाज को बाहर किया है। अब गाइस इस टीम में आप देखिए, इमाम और फ़खर ओपनिंग करेंगे, उसके बाद आपके बाबर आजम है, मोहम्मद रिजवान है, इफ्तिखार अहमद है, सलमान आगा हैं, शादाब खान है, फ़हीम अशरफ है, शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ और आपके नसीम शाह। तो ये इनकी लाइनअप है। अब गाइस इसमें मोस्ट ऑफ द ओवर कौन कराएगा ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो इनके तीस ओवर जाने चाहिए, बाकी बीस बचे उसमें शादाब के दस जाने चाहिए। अब बाकी जो दस बचे उसमें मैक्सिमम ओवर फ़हीम के जाएंगे और अगर कुछ इधर उधर हो गया तो सलमान आगा एक आध दो चार ओवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। डेथ में आपकी वही हारिस रऊफ, शाहीन आफरीदी और नसीम, ये तीनों कराएंगे। अब गाइज इस टीम में से मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ। देखो इस टीम में ओपनर्स लेफ्ट ही है, बाकी सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। तो उधर से जो आपके शकीब हैं left hand left arm orthodox, उनको अच्छी खासी बॉलिंग मिलेगी और विकेट भी मिल सकते हैं। देखो मैं टॉप थ्री के साथ जाने का सोच रहा हूँ, टॉप थ्री के साथ रिजवान को लेने का सोच रहा हूँ, बट मैं सोच रहा हूँ कि यार रिजवान को ना लेकर के मुशफिक को ले लूँ क्योंकि वो अच्छा खेलता है पाकिस्तान को और लोअर मिडिल ऑर्डर में आता है, तो वहां पर शाहीन अफरीदी भी बॉलिंग नहीं कराएगा तो शायद एक अच्छी नहीं खेल जाएगा। उसके बाद मैं शादाब खान को लूंगा, मैं यहाँ पर शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ को लूंगा, आप चाहो तो नसीम शाह को पिक कर सकते हो। अब आगे मैं आपको दिखा देता हूँ मैं क्यों किसको ले रहा हूँ। गाइस देखिए इमामुल हक वैसे तो इस वक्त तो सेकंड नंबर के बैट्समैन है वनडे क्रिकेट के, बाकी इस टीम के अगेंस्ट दो मैचों में एक सौ तिरासी बनाए हैं।
और इस ग्राउंड पर दो तीन मैचों में लगभग लगभग तीन सेंचुरी बना चुके हैं इस ग्राउंड पे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे बढ़िया चॉइस होंगे बाबर आजम के साथ में। एक सौ उनचास का एवरेज है इस ग्राउंड का। बाबर आजम की बात कर लो, आ, उसके पहले फ़खर देख लेते हैं। फ़खर उतना अच्छा नहीं है, इनका रिसेंट का फॉर्म सिर्फ एक एक सौ अस्सी और एक सत्रह को छोड़ देता हूँ। बांग्लादेश के अगेंस्ट पूरी तरीके से फ्लॉप है और इस ग्राउंड पर एक सड़सठ की इनिंग आई है, बाकी तीन दो मैचों में फ्लॉप है, तो एक चौंतीस का एवरेज है। तो फ़खर को छोड़ करके आप कुछ नया ट्राई कर सकते हो, मिडिल ऑर्डर में जा सकते हो इफ्तिखार वगैरह के साथ में। अब अगर हम बात करें बाबर आजम की, देखो लास्ट मैच में एक सौ इक्यावन, इस टीम के अगेंस्ट लास्ट मैच में छियानवे और इस ग्राउंड पर दो शतक और दो हाफ सेंचुरी बनाए हैं। इनका भी एक सौ दस का एवरेज है इस ग्राउंड पे। तो ये दोनों सबसे बेस्ट चॉइस होंगे कैप्टन वाइस कैप्टन की शकीब के साथ में। अब गाइस मोहम्मद रिजवान है, मोहम्मद रिजवान ठीक है, बहुत अच्छा तो नहीं है और बांग्लादेश के अगेंस्ट एक मैच सड़सठ बनाए, दो में फ्लॉप रहे और इस ग्राउंड पर दो मैचों में भी फ्लॉप रहे, तो इनकी जगह पर मुशफिक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। इफ्तिखार अहमद लास्ट मैच में एक सौ नौ बनाए, बाकी उतने अच्छे बैट्समैन नहीं है, हाँ फिनिशर है, तीस पैंतीस बना के जा सकते हैं आराम से। सलमान अली आगा ना तो बॉलिंग करेंगे और बैटिंग में इनसे कोई ज़्यादा उम्मीद है नहीं, ये अपना वो चौदह पंद्रह बीस तीस इतना स्कोर बना सकते हैं, उससे ज़्यादा बहुत मुश्किल है। अब गाइस शादाब खान है, शादाब खान से आप आराम से एक दो विकेट उम्मीद कर सकते हो और बैटिंग आने पे पंद्रह बीस पच्चीस रन की उम्मीद कर सकते हो, तो इनको टीम में लेना बनता है। फ़हीम अशरफ है, फ़हीम अशरफ ने लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे अफगानिस्तान के अगेंस्ट खेला था, उसके पहले इनको विकेट नहीं मिल रहे थे इंग्लैंड के अगेंस्ट और साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, तो देख लेना अगर आपको लग रहा है कि मिलेंगे तो ले लेना, अदरवाइज मैं तो रिकमेंड करूंगा कि इनसे अच्छे जो बॉलर्स हैं उनको पिक करिएगा। शाहीन आफरीदी दो मैचों में छः विकेट और बांग्लादेश के अगेंस्ट दो मैचों में छः छः विकेट, आठ विकेट और इस इस ग्राउंड पर दो मैचों में छः विकेट, तो शाहीन आफरीदी हर जगह चमक रहे हैं। अब गाइज हारिस रऊफ है, हारिस रऊफ ने भी इस टूर्नामेंट में दो मैचों में पांच विकेट लिए हैं और इस ग्राउंड पर तीन मैचों में पांच विकेट लिए हैं। पहली बार खेलेंगे बांग्लादेश के अगेंस्ट। नसीम शाह है, नसीम शाह ने दो मैचों में चार विकेट लिए और पहली बार ही इस ग्राउंड पर खेलेंगे और पहली बार ही बांग्लादेश के अगेंस्ट खेलेंगे। तो मैंने एक एक प्लेयर का आपको दिखाया, ये जो स्क्वाड है इसमें से कोई खेलेगा नहीं क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी अपना डिक्लेयर कर दिया ग्यारह। देखो सब कुछ दिखाने के बाद अब फिलहाल जो मैंने टीम बनाई वो आपको दिखा देता हूँ, हालांकि इसमें चेंजेस होंगे और चेंज होने के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी टेलीग्राम पर मैं आपको डालूंगा। देखो विकेट कीपर मैंने मुशफिक रहीम और रिजवान दोनों को लिया हुआ है। मुशफिक को मेरे को लेना ही लेना है इस मैच में, चाहे भले जीरो आउट हो जाए, मेरे को बहुत ज्यादा उम्मीद है मुशफिक से इस मैच में। मैंने बाबर को लिया है, फखर को लिया है और इमामुल हक को लिया है। अब आप फखर की जगह पर या तो बांग्लादेश के किसी प्लेयर को ले सकते हो, बट उनमें भी कोई भरोसेमंद नहीं है, या आप इफ्तिखार को ले सकते हो, इफ्तिखार भी उतना भरोसेमंद नहीं है, तो मैं इसलिए फखर के साथ जा रहा हूँ। अच्छी बैटिंग पिच है तो शायद स्टार्टिंग में अच्छे खासे आपको शॉट देखने को मिल जाए। ऑलराउंडर सेक्शन में तीनों जो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है तीनों को मैंने लिया हुआ है। बॉलिंग में मैंने हारिस रऊफ और शाहीन आफरीदी को लिया हुआ है, उनके साथ में तस्कीन अहमद को लिया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप चाहो तो तस्कीन की जगह पर यहाँ पर ले सकते हो मुस्तफ़िज़ या शरीफुल इस्लाम को, ठीक है, या फिर आप रिजवान की जगह पर यहाँ पर पिक कर सकते हो नसीम शाह और आपके फ़हीम अशरफ वगैरह को। तो ये हो गई मेरी टीम इस वक्त इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन बाबर, इमाम और आपके शकीब अल हसन तीन अच्छे ऑप्शन है, इनमें से किसी को बना सकते हो। अब गाइस इस टीम में जो भी चेंज होगा, जैसे भी चेंज होगा, मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो जिसने अभी तक मेरे Telegram channel fantasy cricket Guru को ज्वाइन नहीं किया है, भाई आपके पास टाइम है और आपके पास मौका है, फ्री में आपको फाइनल विनिंग टीम मिल जाएगी। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, दोनों जगह पर लिंक है, लिंक से आकर अभी के अभी ज्वाइन कर लो। साढ़े बारह लाख लोगों ने तो ज्वाइन किया हुआ है, तो आप क्यों पीछे हो? तो चलिए मिलते हैं टेलीग्राम पर। Best of luck.